बायर्स अगर प्रॉफिट में आ जाएगा फिर मार्केट उसको टारगेट कैसे करेगा? वो मोमेंटम इतना ही करेगा कि बायर्स पोजीशन बना ले और वो प्रॉफिट ना बुक कर पाए, ठीक है। तो मेरे हिसाब से यहाँ से हमें गिरावट देखने मिलना। हेलो गाइस, तो मार्केट में देखिए हमें अच्छा खासा गैपअप देखने मिल रहा है, करीब दो सौ अढ़ाई सौ पॉइंट के आसपास का गैपअप है। तो यहाँ पे देखिए हम किस तरह का ट्रेड कर सकते हैं। देखिए करेंटली मेरे को दो तरह का सेंटीमेंट साइकोलॉजी समझ में आ रहा था मार्केट का। यहाँ पे क्या समझ में आ रहा था, पहले जो बाइंग किया होगा, ठीक है, यहाँ पे उसको एक बहुत अच्छा प्रॉफिट देखने मिला, उसके बाद गिरावट आ गया। अब देखिए इस वाले गिरावट में क्या होगा, यहाँ पे किसी ने बाइंग किया होगा ना तो वो अपना पोजीशन काट के निकल गया होगा या फिर प्रॉफिट बुक करके निकल गया होगा, ठीक है। ये पहला साइकोलॉजी था। दूसरा साइकोलॉजी ये समझ में आ रहा था कि पहले बहुत अच्छा बाइंग आया, उसके बाद कहीं ना कहीं सेलिंग में जो था पूरा मार्केट को कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सेलर मार्केट में एंट्री लिया होगा जो इतना अच्छा बाइंग को सेलिंग में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। तो ये दूसरा साइकोलॉजी समझ में आ रहा था। लेकिन मार्केट में देखिए ओपनिंग जिस तरह का मिल रहा ना, तो अगर ये मेरे हिसाब से अगर सेलर स्ट्रॉन्ग होता ना तो हमें गैप डाउन या फिर फ्लैट ओपनिंग देखने मिलता। फ्लैट में थोड़ा बहुत वेट करके काम करते, लेकिन गैप डाउन देखने मिलना चाहिए था। तो अभी हमें देखिए यहाँ पे वेट करके काम करना होगा। स्टॉप लॉस हमें पचास हज़ार के ऊपर तो अच्छा खासा सेलर का स्टॉप लॉस, यहाँ पे जो सेलर है ये भी कहीं ना कहीं ट्रैप होने वाले हैं जिस तरह का ओपनिंग देखने मिल रहा है। लेकिन हम वेट करेंगे, मार्केट पहले ब्रेकआउट करे, कैंडल ठीक ठाक बनाए, उसके बाद रिट्रेसमेंट के साथ काम करेंगे, ठीक है। यहाँ पे डायरेक्टली बाइंग करना थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, दूसरे लोग भी बाइंग कर सकते हैं। तो वेट करते हैं, मार्केट को ओपन होने देते हैं, कैंडल वगैरह देख कर हम अपने यहाँ पे एंट्री बनाएंगे, ठीक है। तो गाइस मार्केट ओपन होते ही शार्प रेड कैंडल बनाया और पचास हज़ार के आसपास से सपोर्ट लेके देखिए छोटा छोटा कैंडल बना के ऊपर जाने का कोशिश कर रहा है। और अच्छी बात यह है कि अपना रेजिस्टेंस के नीचे नीचे मार्केट काम कर रहा है और ओपन होते ही ये रेड कैंडल बनाया, ठीक है। अगर ग्रीन कैंडल बनाता तो थोड़ा बहुत सेलिंग के में प्रॉब्लम हो सकता था, लेकिन यहाँ पे जिस तरह का प्राइस एक्शन बन रहा है ना तो कहीं ना कहीं मार्केट देखिए यहाँ से सेलिंग में जा सकता है। लेकिन क्या है कि डायरेक्टली हम एंट्री नहीं लेंगे, थोड़ा बहुत वेट करते हैं यहाँ पे और अच्छे से बायर्स का एसएल क्रिएट हो जाए, ठीक है। यहाँ पे जितना सपोर्ट लेगा ना उतना यहाँ पे बायर्स काम करने की कोशिश करेगा, क्योंकि गैप ओपन दिया है। अच्छे से एसएल क्रिएट हो जाए, उसके बाद कैंडल ठीक ठाक मिलेगा, उसके बाद ही जाके हम यहाँ पे ट्रेड करेंगे, ठीक है। देखिए कॉल साइड में अभी हम इंटरेस्टेड नहीं है। कॉल साइड में क्या होगा, मार्केट इसका ब्रेकआउट करे, ठीक है, हाई का, उसके बाद रिट्रेसमेंट करेगा, उसके बाद हम रिट्रेसमेंट देख के डिसाइड कर सकते हैं कि यहाँ पे कॉल में हमें काम करने की नहीं, ठीक है। तो ये अपना प्लान है। तो अभी वेट करते हैं, छोटा छोटा ग्रीन कैंडल बना रहा है जो कि अच्छी बात है। देखिए बहुत अच्छा मुझे एंट्री नज़र आ रहा है सेलिंग साइड का। और दिक्कत ये है ना कि फिर से वो कल की तरह कैंडल छोड़ा है, लेकिन मुझे लग रहा है आज के दिन ये ज़्यादा परेशान नहीं करेगा सेलर को। बाकी थोड़ा सा वेट कर लेने से ही ठीक रहेगा मेरे हिसाब से, क्योंकि अगर निफ्टी में देखें ना तो निफ्टी में सेलिंग आना शुरू हो चुका है और प्राइस एक्शन ठीक ठाक बना हुआ है, कैंडल भी ठीक ठाक बना रहा है। थोड़ा देखिए कंफर्मेशन का अगर वेट करते हैं ना तो वहाँ पे थोड़ा मोमेंटम छूट जाता है, लेकिन कोई बात नहीं, कंफर्म होके ही हम यहाँ पे काम करेंगे, ठीक है। तो वेट करते हैं, कैंडल तो ठीक ठाक बना रहा है अभी। ज़्यादा यहाँ से देखिए मोमेंटम नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा अगर मोमेंटम करेगा ना, सेम लॉजिक कल वाला पिछले वाला दिन जो हमने बताया था कि बायर्स अगर प्रॉफिट में आ जाएगा फिर मार्केट उसको टारगेट कैसे करेगा, वो मोमेंटम इतना ही करेगा कि बायर्स पोजीशन बना ले और वो प्रॉफिट ना बुक कर पाए, ठीक है। तो मेरे हिसाब से यहाँ से हमें गिरावट देखने मिलना चाहिए।
तो गाइज़ यहाँ पे देखिए हम अपना ट्रेड बनाने वाले हैं, पुट साइड में हम एंट्री बनाएंगे। तो चलिए यहाँ पे हम अपना एंट्री कर लेते हैं। कैंडल ठीक ठाक मार्केट ने निकाल दिया। ओके गाइस, तो यहाँ पे देखिए हमने पुट बाई कर लिया, पचास हज़ार एक सौ का हमने पुट बाई किया और थ्री सेवेंटी सेवन पे बाई हुआ है। थोड़ा सा दस पॉइंट पाँच पॉइंट ऊपर नीचे हुआ, कोई बात नहीं। बाकी यहाँ पे हमने पुट साइड में काम क्यों किया वो हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे risk फिर से वही है कि मार्केट में इसका ब्रेकआउट फिर से हमें देखने ना मिले, ठीक है। अगर ब्रेकआउट देखने मिलता है तो कहीं ना कहीं फिर से हम यहाँ पे गलत होने वाले हैं। बाकी डिस्कस कर लेते हैं हमने यहाँ पे अपना position पुट साइड में क्यों बनाया। देखिए सबसे पहला रीज़न है मार्केट में कि मार्केट देखिए गैप अप ओपन दिया, ठीक है, बहुत अच्छा। देने के बाद फिर से गिरावट आया और पचास हज़ार के आसपास आके ये धीरे धीरे मोमेंटम कर रहा है, ठीक है। अब देखिए कैंडल स्ट्रॉन्ग बना था, ठीक है, बड़ा बड़ा कैंडल बना था, तो हम थोड़ा बहुत यहाँ पे वेट कर लेते, लेकिन कुछ नहीं, मार्केट ओपन होते ही गिरावट कर दिया, कैंडल भी छोटा छोटा बना रहा है। तो कहीं ना कहीं देखिए जो सेलर है ना, मेरे हिसाब से वो मार्केट को फिर से नीचे ले जा सकता है। बाकी देखिए स्टॉप लॉस तो ज़्यादा नहीं है ऊपर के साइड, क्योंकि यहाँ पे जो सेलर ऑलरेडी अच्छे प्रॉफिट में बैठा हुआ, यहाँ पे जो सेलर है मार्केट गैप अप ओपन दिया, अब धीरे धीरे ऊपर जा रहा है सपोर्ट लेके, तो वो अपना पोजीशन काट के निकल जाएगा। बाकी की गैप अप देखने मिला है तो मार्केट में क्या होगा, यहाँ पे बायर्स कोशिश करेगा बाइंग करने के लिए, और जिस तरह का कैंडल बना यहाँ पे एस एल भी क्रिएट हो गया बायर्स का अच्छा खासा, तो उनको टारगेट करते हुए हमने यहाँ पे पुट साइड में काम किया। और निफ्टी में भी थोड़ा बहुत हमने प्राइस एक्शन देखा। निफ्टी में कि निफ्टी में भी देखिए अच्छा खासा कैंडल बनाया, सपोर्ट लिया, उसके बाद जब ऊपर जाने का कोशिश किया, जब रिजेक्शन ले लिया, तो हमने इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए BANK-NIFTY में काम किया। बाकी यहाँ पे जो risk रहता है ना अपना risk हम यहाँ पे डिफाइन कर लेते हैं, जो स्टेट में अपना risk रहने वाला है वो ज़्यादा नहीं, सत्तर पॉइंट के आसपास का एसएल होगा। प्रीमियम के अकॉर्डिंग देखें तो यहाँ पे अपना क्या था, थ्री सेवेंटी सेवन पे बाय हुआ है, ठीक है। तो सत्तर पॉइंट के आसपास अपना यहाँ पे risk रहेगा, ठीक है। और टारगेट तो देखिए सत्तर अस्सी जैसा मिलेगा, मतलब टारगेट के लिए वेट करेंगे, मोमेंटम अच्छा रहा तो डेफिनेटली वेट करेंगे। और ये अगर मोमेंटम किया ना डाउन साइड का, तो कम से कम तो देखिए ये फाइव थाउजेंड का ब्रेकडाउन तो करेगा आज के दिन। बाकी अगर फिर से ये अगर ऊपर निकलता है ना तो कंटिन्यू तीन दिन मार्केट में क्या है कि चार्ट रिपीट हो जाएगा, ठीक है। कल देखेंगे तो कल भी मार्केट क्या किया था, इसी तरह का मोमेंटम किया था, गैप अप ओपन दिया, उसके बाद गिरावट दिया, उसके बाद कहीं ना कहीं बहुत अच्छा अपसाइड का मोमेंटम दिया। इसके पिछले वाले दिन भी मार्केट सेम गिरावट दिया था, बहुत अच्छा मोमेंटम किया था। तो सब कुछ ध्यान में रखते हुए हमने यहाँ पे काम किया। उसके बाद भी अगर ऐसे लीट हो जाता तो कोई बात नहीं, देखिए प्लान के अकॉर्डिंग हमें काम करना रहता है, ठीक है। अब ऐसे लीट हो जाएगा, जितना भी अच्छा प्लान हो उसको आप चेंज नहीं कर सकते, अपना सेटअप चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। तो वेट करते अभी, देखते हैं क्या होता नहीं होता। तो गाइज़ यहाँ पे देखिए मार्केट ठीक ठाक गिरावट कर रहा है और पचास हज़ार लेवल के आसपास आया हुआ है। और प्रॉफिट अगर देखें तो प्रॉफिट भी ठीक ठाक अपना यहाँ पे चल रहा है। तो देखिए राउंड लेवल आसपास है, थोड़ा मोड़ा यहाँ पे ग्रीन कैंडल छोटा मोटा बना सकता है, उससे डरना नहीं है। क्या है कि देखिए छोटा मोटा रिट्रेसमेंट करेगा वो तो ठीक है, लेकिन बड़ा कोई यहाँ पे ग्रीन कैंडल नहीं बनना चाहिए, वैसे में क्या होगा फिर दिक्कत हो सकता है। छोटा मोटा ग्रीन कैंडल बनने से क्या होगा कि देखिए मोमेंटम हमें अच्छा मिलेगा, दूसरे लोग भी यहाँ पे फिर से बाइंग करेंगे, एसएल कहाँ डाल लेंगे नीचे, तो उससे हमें क्या होगा ना, मोमेंटम फास्ट देखने मिलता है। डायरेक्टली अगर ब्रेकडाउन कर देता है ना तो उसमें देखिए अचानक से प्रॉफिट तो बढ़ जाता है, लेकिन वो अचानक से रिट्रेसमेंट भी कर देता है, तो वो दिक्कत लगा रहता है। छोटा मोटा ग्रीन कैंडल बनाएगा, उससे डरना नहीं है, आराम से वेट करना है। यहाँ पे हमें ब्रेकडाउन देखने मिलेगा पचास हज़ार लेवल का आज के दिन। पे देखिए लेवल का ब्रेकडाउन हो चुका है पचास हज़ार का, और यहाँ पे अपना प्रॉफिट ठीक ठाक दिख रहा है, लेकिन उस हिसाब से बढ़ा नहीं है जिस हिसाब से बढ़ना चाहिए। बाकी यहाँ पे हम वेट कर सकते हैं आराम से, कैंडल स्ट्रॉन्ग बनाया तो आराम से हम वेट करेंगे यहाँ पे जब तक मार्केट कोई स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल ना बना दे। देखिए अब इस पोजीशन में हम लॉस तो नहीं लेने वाले, बाकी थोड़ा बहुत वेट करते हैं। रिट्रेसमेंट देखिए राउंड लेवल का जब करता है ना तो थोड़ा बहुत हो जाता है। रिट्रेसमेंट इसलिए कर देता है कि जो डायरेक्टली यहाँ पे सेलिंग कर रहे हैं ना राउंड लेवल का ब्रेकडाउन देख के, तो उसको निकालने के बाद मार्केट फिर से गिरावट हमें दिखा देगा, ठीक है। तो देखिए कैंडल स्ट्रॉन्ग बनाए, कोई बात नहीं, थोड़ा सा हम वेट करते हैं। यहाँ पे देखिए ठीक ठाक अपना प्रॉफिट चल रहा है, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं ना, प्रॉफिट बुक कर लेते हैं, ठीक ठाक हमें गिरावट दिखने मिल रहा है। और देखते हैं ये जब तक ये कैंडल क्लोज करता है ना तब तक वेट करते हैं, उसके बाद कोई अगर ग्रीन कैंडल फिर से बनाता है ना फिर हम वहाँ पे एग्जिट कर देंगे, ठीक है। तो रेडी रहते हैं यहाँ पे, हम ज़्यादा वेट नहीं करेंगे, ठीक है। ठीक ठाक हमने मोमेंटम कैप्चर कर लिया, प्रॉफिट भी ठीक ठाक चल रहा है, तो जब तक बढ़ता है उसको बढ़ने देते हैं। यहाँ पे देखिए हमने ट्रेड कट कर दिया, जो प्रॉफिट बुक हुआ वो सोलह सौ रुपये के आसपास प्रॉफिट बुक हुआ। तो एग्जैक्टली मार्केट जब ये ग्रीन कैंडल फॉर्मेशन किया ना तब जाके हमने यहाँ पे अपना पोजीशन कट कर दिया। देखिए और भी मार्केट नीचे जा सकता है, लेकिन क्या है कि थोड़ा मोड़ा यहाँ पे रिट्रेसमेंट मार्केट दिखा सकता है, ठीक है। उस रिट्रेसमेंट में ना अपना प्रॉफिट काफ़ी ज़्यादा मार्केट कम कर देगा, और लगातार हमने दो एस एल मार्केट को दिया है, तो कहीं ना कहीं ठीक है, ये प्रॉफिट हमने एक लॉट में बुक किया। और अभी बात कर लेते हैं हमने यहाँ पे पोजीशन क्यों बनाया था यहाँ पे पुट साइड का। देखिए वैसे तो हम यहीं कहीं पे पोजीशन बना लेते हैं, लेकिन थोड़ा बहुत कंफर्मेशन का वेट करना रहता है। उसमें क्या होता है देखिए मोमेंटम छूट जाता है, लेकिन ठीक है कंफर्मेशन का साथ हमेशा मार्केट में काम करना चाहिए। तो देखिए सबसे पहले हमें क्या नज़र आ रहा था कि दो तरह का साइकोलॉजी मैंने आपको मार्केट का शुरुआत में ही बताया, ठीक है। अब मार्केट गैप अप तो ओपन अच्छा खासा कर दिया, ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं ओपन होते ये सेलिंग में आ गया, जो कि हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। उसके बाद देखिए ये छोटा मोटा वीक भी छोड़ा पचास हज़ार लेवल के आसपास और धीरे धीरे ऊपर जाने का कोशिश कर रहा था, ठीक है। अब यहाँ पे जिस तरह का साइकोलॉजी बन रहा था, देखिए कल बहुत अच्छा अपसाइड दिया, उसके बाद क्लोजिंग कहाँ था इसके ऊपर, तो यहाँ पे भी बायर्स आए होंगे, उसको गैप अप देखने मिला, ठीक है। अब अच्छा खासा गैप अप मिला, दूसरे लोग भी क्या करेंगे यहाँ पे बाइंग करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि मार्केट सपोर्ट लेवल के आसपास से धीरे धीरे ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। कल भी अगर चार्ट देखें ना तो इसी तरह का कुछ बनाया था, तो कहीं ना कहीं देखिए सारे चीज़ों को मिला के हमने यहाँ पर काम किया और एक डिसेंट और अच्छा प्रॉफिट हमने एक लॉट में यहाँ पे बुक किया। देखिए यहाँ पे हम वेट कर लेते हैं, अगर मार्केट ये रेड कैंडल ना बना के ना ग्रीन कैंडल अगर बनाना था, ग्रीन कैंडल अगर बना देता ना तो डेफिनेटली हम मार्केट में अच्छे से वेट करते, उसके बाद ट्रेड बनाते, ठीक है। यहाँ पे भी हमने अच्छे से वेट किया, प्राइस एक्शन देखा, तब जाके हमने यहाँ पे काम किया। ऐसा बात नहीं है कि यहाँ यहाँ पे हमने जल्दबाजी में काम किया, बिल्कुल नहीं। तो इन सब बातों का ध्यान रखते हुए हमने काम किया। बाकी ठीक है गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।